आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने पडिवार फ्यूचर ओनलाइन क्लासे सोनपुर में आज हम इस वीडियो में आप सभी लोगों को डायट थावे गोपाल गंज के एक्जाम और एड्मिर्शन नोटिस के उपर बात करेंगी कि आप सभी लोगों का डियले इंट्रेंस एक्जाम डियाट चौवीस का एड्मिर्शन प्रक्रिया आज से चालू है और अभी तक हमने इस्टिक बाइज करके इंपॉर्टेंट कॉलेज के नाम को नोटिस बाइज करके आपको हम बता रहे हैं ताकि जो बच्चे दूर के होंगे उनको इस कॉलेज में जाने में या उनको वहां पर एड्मिर्शन लेने से पहले सारी जनकारी पता होनी चाहिए कि कौन-कौन से डॉक्मेंट और क्या-क्या चीजी लग रहे हैं जिससे आपको मददगार बहुत साबीत हो जाएगा तो मैं अभी आप सभी लोगो को डायट थावे गुपाल गंच की एड्मिर्शन नोटिस जारी हो चुका है और वहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको जो है डायट थावे में एड्मिर्शन के दुरान कौन-कौन से डॉक्मेंट लाएंगे कितना पैसा लेगा क्या-क्या-क्या पीडिएफ करे जनकारी समय देने वाले है साथ इससाथ इसका इस पिडिएफ आपको जो है इस वीलिएफ के नीचे डिस्क्रिपसन में लिंक और आपको जो है टेलीघराम का लिंक मिलेंगा वहाँ जमाइन कर लीजीगा ये search मने fazem एक निदर चलान के कोई और यूपे subscribe लिए नोटी सक प्रसचाय को मदद मिलेगी यहाँ पर ध्यान दीज़िएगा जीला सिच्छायों, प्रसिच्छे संतान, डायेट थावी, गुपाल गंच, काडियाले आदेश देखेगा, सत्र, 24-26 के नम अबकर निने वाले अभिरतियों को सुचित किया जाता है कि सभी मूल परमान पत्र जाज कमीटी के समक्ष जाज करवाने के पसात नमंकन फिस जो है समानने वर्ग पिछला वर्ग और अत्यंत पिछला वर्ग के लिए 11,500 रुपए और वहीं पर अनुसुचित जाती जन जाती और दिव्यांग वर्ग के लिए 7,000 रुपए इस भी आई कॉलेक के माध्यम से जमा किया जाएगा और उसका रसीद भी तत्काल जमा करना आनेवारे होगा यहाँ पर संस्थान का खाता नमर दिया गया है और IFC कोड नमर दिया गया है याँ आप यहाँ पर जो है ओनलाइन भी पेमेंट कर सकते हैं ओनलाइन पेमेंट कर सकते हैं यहाँ पर और इसका पेमेंट करकर इस यह वाले खाता नमर और यह वाले जो है आई-एफिसी कोड नमर पर पेमेंट करके आप जो है उसका चला मतलब की प्रिंट आउट निकलबा कर दो गो यहाँ जमा कर लीजेगा यहाँ पर फोन पर उगरा कर सकते हैं तो कि यहाँ पर एकाउंट नमर दिया गया है यह डाइट गोपाल गंज थावे में समझ गए आग पर जो है संस्थान में परवेश पत्र आवेधन पत्र डाइट में उपलब्ध है यानि कि एक आपका जो है एडमीर्शन मैं यहाँ पर लिख देता हूं एक आपको जो है एडमीर्शन PDF मिलेंगे जो की डाइट थावे आपको देगा उसको भर दीजेगा साथी साथ ब्यस भी द्वार आवेव साइट प्रावेविजित आवेधन पत्र की कोपी आपने जब डीलेट का फॉर्म बना था इसका आवेधन पत्र होना चाहिए एडमीर्शन होना चाहिए कोई भी चलेगा कोई दिकत निये ने तो स्कोर कार्ड ले लिजेगा ने तो एलोटमेंट थे लेटर आपको जो मेरिट आया है फिर आपको जो है पंध्शाप पन् norm शूर कार्ड आपका स्कोर को बद्लेगा निवास परमान === प्रवजनल परमान पत्र यानि माइग्रेशन होगा आपका समझे ना माइग्रेशन यहाप लएगा पुरा समय जूम कर देता हूं साथ यहाप देखेगा इवस परमान पत्र दिव्यांग परमान पत्र ओनलाइन फी जमा करेंगे जो उसका रिसीब लगेगा फिर छे पासपोर्ट फोट लगेगा आप आचरंग परमान पत्र और अधार कार्ड लगेगा साथ यह आप बीसेश नहीं लिखाएगे अगर आप जो यह 12 लेबल पर अगर आप गिर्जयोशन लेबल पर लेखे इस नातक की CLC जमा करने पर आपको इस नातक के अंट-पत्र और मूल परमान पत्र भी जमा करना होगा अगर आप गिर्जयोशन का CLC देते हैं तो गिर्जियोशन का मूल परमान पत्र औरन परमान पत्र दिना परेगा समझे न साथ सभी दास्तवेज का दो दो फोटो कोपी करकर जमा करना होगा ये सारे आपके डॉक्मेंटेशन डाइट थावे गुपाल गंज में लगेंगे साथ इसाथ ये आपका सपत पत्र का जो है देख सकते हैं यहां पर लिया गया यहां देख सकते हैं कि सपत पत्र आपको यहां पर नजर आ रहा है समझे ना देख सकते हैं यहां पर डाइट देखिए कहां पर लिखा हुगा है इसका PDF आपको मिल जागा यह आपका सपत पत्र है जिसका PDF फॉर्मेट है समझें यह सपत पत्र का इसका फॉर्मेट है इसी तरह आप जो है डिमिशन ले सकते हैं तो वासा करते हैं जो बच्चे डाइट थावे गोपाल गंज से बिलॉंग करते हैं उनको यह वीडियो काफी विद्धगार साभित हुआ होगा तो आप सभी लोग इस वीडियो को अधिक से अधिक से शेयर कीजे लाइक कीजे और बहुत जल्द हम आपके पूरे डिस्टिक के जो है जैसे इसे नोटिस आएंगे वैसे बताने के काम करेंगे क्योंकि हम पूरे जीले का तो जा नहीं सक देते लेकिर हम बच्चों के साथ मिलकर हमारे बच्चे जो है काफी मेनती है वो सम मिलकर हम लोग आगे बढ़ रहे हैं और आगे बढ़ते रहेंगे बहुत-बहुत धन्यवाद और सुजीत दी को बहुत-बहुत बिल से धन्यवाद देने के लिए फिडिए बहुत-बहु झाल झाल